वहीं हमारे संवाददाता सौरभ तिवारी ने किसान आंदोलन के मुद्दे पर बीजेपी सांसद अक्षयवर लाल गोंड से विस्तार से बातचीत की है। क्या उनका कहना था, आइए जानें।
किसान आंदोलन के मुद्दे पर हम बात करते हैं बीजेपी के सांसद अक्षयवर लाल गौड़ साहब से। गौड़ साहब, किसानों का जो आंदोलन चल रहा है उसमें जो भारत माता के विरोध में जो नारे लगाने वाले हैं उमर खालिद, शरजील इमाम, उनकी रिहाई की मांग चल रही है। कैसा आंदोलन है ये?
देखिए, ये अब देश की जनता अच्छी प्रकार से जान गई है कि यह किसान आंदोलन नहीं है, यह राजनीति से प्रेरित आंदोलन है, राजनीतिक दलों का है। जो राजनीतिक दल भारत के लोकप्रिय प्रधानमंत्री, देश के नहीं विदेशों में सर्वोच्च स्थान जिनका लोकप्रियता है, ऐसे नरेंद्र मोदी जी के नीतियों का विरोध जो नहीं कर पाए, कार्यों का विरोध नहीं कर पाए, सीएए के माध्यम से जो लोग अपना उद्देश्य पूरा करना चाहते थे वो नहीं कर पाए। आज किसानों के नाम पर यह कथित किसान आंदोलन है, राजनीति प्रेरित है, किसानों का इससे कुछ लेना देना नहीं है।
ये देखा गया है कि वामपंथी गैंग है वो, चाहे कांग्रेस पार्टी, उसको हाईजैक कर लिया इस आंदोलन को।
बिल्कुल उन्हीं के द्वारा प्रायोजित है। और यह कहा जाता है कि पूरे भारत के किसान, आप देखें दो प्रदेशों को छोड़ करके बाकी किसी प्रदेश की जनता इसमें सहभागिता नहीं कर रही है। इसे स्पष्ट होता है कि जहां पर कांग्रेस शासित है, जहां पर कांग्रेस के लोग हैं, सीपीआई के हैं, सीपीएम के हैं, अन्य दल के लोग विपक्षी हैं, जो जिनके पास कोई मुद्दा नहीं है विरोध का, ये किसान आंदोलन के नाम पर अपना रोटी सेकना चाहते हैं, राजनीतिक रोटी सेकना चाहते हैं, जिसमें वो सफल नहीं होंगे। इन लोगों को सोचना चाहिए कि अभी हाल में यह किसान बिल जो आया, किसानों के हित में आया। हर बार माननीय नरेंद्र मोदी जी ने किसानों की उपज की लागत को बढ़ा करके दिया, एमएसपी बढ़ाया है। आज लोग उसका, उनसे पूछा जाए इन किसानों से कि आप इसमें क्या कमी है, क्या खामी, वो नहीं बता पा रहे हैं। बस हमको करना है जैसे सीए में होता था, सीए का आप क्यों कर रहे हैं हमको नहीं मालूम, हमको बुलाया गया है, वैसे हमको बुलाया गया है। इसलिए किसानों की आमदनी को दो हज़ार बाईस तक पूरा करने के लिए माननीय नरेंद्र मोदी जी ने जो संकल्प लिया है उसको कर रहे हैं। उससे इन लोगों को, विपक्षी पार्टियों को लग रही है, लग रहा है कि अगर यह सफल हो गया है, यह जो कानून है, तो हम लोग कहीं के नहीं रह पाएंगे। जिस प्रकार राष्ट्रवाद के मुद्दे पर भारत का जो विकास हो रहा है, देश गांव का विकास हो रहा है, गरीबों का उत्थान हो रहा है, उसको ये लोग बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं।
चौदह तारीख को जिस तरह से देश बंद उन्होंने का ऐलान किया है और खासतौर से कांग्रेस पार्टी साथ दे रही है, इस पर क्या कहेंगे?
देखिए, कांग्रेस पार्टी का हश्र तो इतना बुरा हो गया देश के अंदर कि वो आज भी नहीं सोच पा रहे हैं। कांग्रेस के लोग सोच नहीं पा रहे हम क्या करें। अभी उनको हैदराबाद के चुनाव में, अभी बिहार का चुनाव हुआ, देश का चुनाव हुआ, उत्तर प्रदेश में चुनाव हुआ, सब में कांग्रेस का वो दुर्गति हुई है कि कांग्रेस के नेता सोनिया और उनके पुत्र के समझ में नहीं आ रहा है कि हम क्या करें, किधर आएं किधर जाएं, इसलिए वो दिशा भ्रमित हैं, दिग्भ्रमित हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद। तो साफ तौर से सुदर्शन न्यूज ने जो शुरू से कहा था कि ये आंदोलन पर खालिस्तानियों का और वामपंथियों का कब्जा हो गया है, इसी बात का बीजेपी के जो सांसद हैं उन्होंने भी समर्थन किया। सौरभ तिवारी, सुदर्शन न्यूज, बरहज।